Welcome back to my channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो और साइड में दिए गए बेल बटन को ज़रूर क्लिक करो ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
हेलो, कैसे हो आप सब। और मैंने ना ममाअर्थ के एक दो चीज़ें मंगवाई थी तो उनकी ही अनपैकिंग कर रही हूँ। तो मैंने कहा कि आप सबके साथ भी शेयर करती हूँ कि मैंने क्या मंगवाया है। तो देखो आप सब भी, और वैसे यहाँ पे भी मिलते हैं मार्केट में, लेकिन थोड़ा सा ना रेट का फ़र्क पड़ जाता है। तो अब की बार हमने ऑनलाइन मंगवा के देखे और काफ़ी अच्छे लगे हमें। वैसे मैंने ममाअर्थ के कभी इस्तेमाल नहीं किए थे, अब की बार पहली बार ही है जो मैंने मंगवाए। वैसे यहाँ मार्केट से मिल जाते हैं, आ, मतलब मार्केट से भी हम अच्छी चीज़ें ही लेके आते हैं, लेकिन फिर भी कुछ अलग भी ट्राई करके देखना चाहिए। इस वजह से हमने अब की बार ये मंगवाए थे और काफ़ी अच्छे थे। मतलब मैंने मॉइस्चराइज़र और ये क्या कहते हैं सीरम और फेस वॉश, ये तीन चीज़ें ही मंगवाई थी, काफ़ी अच्छी आई। वैसे ये वीडियो अभी की तो है नहीं, थोड़े पहले की है इस वजह से। और अभी एक दो वीडियो थी ना, तो मैंने इन सबको जोड़ के मैंने कहा कि चलो एक वीडियो डाल देते हैं और आप सबके साथ भी शेयर करती हूँ कि मैं मतलब जो भी कुछ करती रहती हूँ, मेरा मन तो करता है, लेकिन फिर भी अभी थोड़ा सा वो हो रहा है कि मैं डाल नहीं रही हूँ वीडियो। तो ये थी, तो ये आप सबके साथ शेयर करती हूँ। और ये चीज़ें मंगवाई थी बस। और ये क्योंकि बीस पच्चीस दिन पहले की तो होगी, हाँ। और बस थोड़ा सा लेट डाल रही हूँ क्योंकि टाइम की थोड़ी सी वो हो रही है ना। और देखो आप सब, आप बताना ज़रूर आपको जो जो मैं आपको दिखा रही हूँ आप सबको कैसा लगता है। और ये देखो आप अब पहचान गए होंगे ये कब की वीडियो है, ये करवे की है, क्योंकि हाथों पे मेहंदी लगी हुई है ना। और त्योहार पे सारी चीज़ें इधर से उधर हो जाती है। पहले तो सेट करते हैं जब सफाई करते हैं, लेकिन फिर जब कुछ डालना होता है तो कभी ये निकल रही है चीज़ें, कभी वो निकल रही है। इसलिए ये पिंकी ना सारी ज्वेलरी वगैरह सेट करके रख रही थी। एक दराज तो उसने सेट कर दिया, एक बाकी था, तो मैंने कहा कि ये आपको दिखाती हूँ हमारे पास जो Jewelry Collection है, क्योंकि एक उसने सेट कर दिया वो कभी फिर दिखाऊंगी। और ये देखो आप कड़े कितने सुंदर है ना, बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। हम इकट्ठा करके तो रखते हैं चीज़ों को, मतलब जो दिखती है हम लेके आ जाते हैं, लेकिन डालते नहीं, बहुत कम होता है ना। वैसे कौन डाल रहा है, ऐसे ही डालते हैं, लेकिन हर किसी के पास ये होता है ना कि हाँ हमारे पास जितनी ज़्यादा ज्वेलरी वगैरह हो जाए वो भी कम है, इस वजह से ही तो इकट्ठी करके तो वो तो लेडीज़ का काम है ना कि हमारे पास काफ़ी सारी चीज़ें हो। और ये बिंदी के पत्ते वगैरह ख़रीदते रहते हैं बस। और ये पिंकी की देखो चूड़ियाँ हैं जो उसने करवे पे डाली थी। और ये देखो एक चीज़ दिखाती हूँ मैं आपको, ये कम से कम नौ साल पुराने मैं आपको कड़े दिखा रही हूँ और उनकी आप शाइनिंग देखना कितनी ज़्यादा है। ये हमने मतलब पिंकी के कड़े हैं, ये उसने शायद एक ही बार डाले होंगे, रिंकू लेके आया था उसके लिए। और जब हम कुछ ऐसी चीज़ें देखते हैं ना तो काफ़ी मतलब पुरानी पुरानी हमारे पास जो चीज़ें होती है ना वो भी निकल के आ जाती है जब कुछ सेटिंग वगैरह करते हैं। जैसे वो अभी ये चीज़ें लगा रही थी तो तब ये कड़े दिखे। और ये देखो आप कड़े की शाइनिंग देखो कितनी है, इतनी अच्छी है ना, बहुत ही ज़्यादा। और ये पिंकी ने बस एक ही बार डाले थे। और ये इसमें थोड़े से ये देखो इयरिंग वगैरह हमारे पास इतने सारे हैं ना, पर डालने का टाइम तो है नहीं, क्योंकि गोल्ड के डाल के रखते हैं ना, और कोई फंक्शन वगैरह होते हैं तो एक दो घंटे के लिए डालने हैं बस। और ये देखो इसमें भी आपको एक से एक चीज़ें देखने को मिलेगी। और तभी वो सेट कर रही थी ना, मेरा मन हुआ कि आपके साथ थोड़ी सी ज्वेलरी आपके साथ भी मैं शेयर करती हूँ। ये देखो कितने अच्छे अच्छे से दिख रहे हैं ये। एक सेट ये वाला है, ये पिंकी लेके आई थी। और वही होता है कि ज़्यादातर ये मेले की चीज़ें हैं, हम मेले में से मतलब कुछ मेले की भी है, कुछ मार्केट की भी है। मार्केट में भी मेले से ही आते हैं, ख़रीद के लेके आती हैं सब, और ये होता है। और ये देखना आप, ये कितने अच्छी, सबसे बेस्ट मुझे ये मेरे मतलब जो सिंपल सी चीज़ होगी, जो लाइट कलर होगा और ज़्यादा वो नहीं होगा, वो मेरे और बाकी के पिंकी की खरीदे हुए हैं, क्योंकि पिंकी को ज़्यादा शौक है ज्वेलरी इकट्ठी करने का, मुझे इतना है नहीं, मुझे तो ये होता है कि नहीं क्या करना है। और ये देखो ये कितने अच्छी, ये भी पिंकी लेके आई, जो अभी उससे पहले दिखाई वो पिंकी लेके आई। और ये देखो ये लटकन वगैरह पड़ी हुई है। पता क्या होता है, डब्बे में सेट करके रख देते हैं ना तो एक जगह हो जाती है। और ये देखो ये कितने सुंदर है, ये भी अच्छे है ना, ये भी पिंकी, मतलब ज़्यादातर मैं बोल रही हूँ कि सब कुछ पिंकी ही लेके आती है मुझे। और ये बस मुझे ये वाले पसंद थे जो मैंने सबसे पहली बार आपको दिखाई, वो ज़्यादा अच्छे लगे थे। और एक ये वाले देखो, मुझे ना मतलब ज़्यादा जो चमक वाली चीज़ होती है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, बिल्कुल सिंपल चीज़। और ये देखो सिंपल चीज़ें मुझे बिल्कुल अच्छी लगती है, कितने अच्छे अच्छे हैं ना, आप सब बताना ज़रूर। और ये देखो ये मतलब काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे इकट्ठी है। और जो दूसरे वाली है वो मैं आपको फिर कभी दिखाऊंगी। और ये जो सफ़ेद सफ़ेद नग होते हैं ना, ये वो वाले हैं। वो होता है ना कि हर जैसी भी कोई सूट वगैरह, कोई ड्रेस वगैरह कुछ भी लेते हैं तो उसके साथ ज्वेलरी तो होती है। और सूट फिर वो होते हैं ना, एक बार डाले दोबारा डालने नहीं, सूट तो फिर भी ये हो जाते हैं। और ज्वेलरी ऐसी रखी रहती है क्योंकि सूट तो डाल लेते हैं घर में, ज्वेलरी को कौन डालता है। और ये एक सेट देखो ये वाला है, ये भी पिंकी लेके आई थी, अच्छा है ना, काफ़ी सारी चीज़ें हैं और काफ़ी अच्छी अच्छी है। और बताना ज़रूर हमारी पसंद कैसी लगी आप सबको। और फिर अभी आपको दिखाऊंगी मैं जो Aryan लेके आया, Aryan की पसंद भी देखना आप सब।
Hello, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope अच्छे होंगे। और ये दोपहर का टाइम है, अभी टाइम डेढ़ बजा है और दोपहर का खाना पीना हमारा बन चुका है, बस खाया नहीं, वो बाद में खाएंगे। मैंने कहा कि एक छोटी सी वीडियो है वो बना देती हूँ, क्योंकि आज कोई व्लॉग नहीं बना रही मैं, ये छोटी सी वीडियो Aryan के कपड़ों की बना रही हूँ, क्योंकि अब की बार ना Aryan खुद से ही शॉपिंग करके लेके आया अपने कपड़ों की। वैसे तो वो हमेशा हमारे साथ ही जाता था, कभी मेरे साथ या अपने चाचा के, डैडी के, किसी के भी साथ जाता था, लेकिन अब की बारी खुद से लेके आया। तो मैंने कहा कि ये सब कुछ आपके साथ भी शेयर करती हूँ और आप सब बताना जरूर आपको Aryan की पसंद कैसी लगी। मुझे तो काफ़ी पसंद आई, मुझे था नहीं कि वो इतने अच्छे कपड़े लेके आएगा। और वैसे चला गया था वो, उसके चाचा एक उनके साथ गया था। और दिवाली की वैसे हमेशा मैं ही खरीद के लाती थी कपड़े, लेकिन अब की बार Aryan खुद से ही अपने कपड़े लेके आया। मा, और माटू के वो है ना, माटू के कुछ कपड़े पड़े हैं, एक जोड़ी मैं लेके आ गई थी, एक जो जोड़ी और लेके आ जाऊंगी बस। इसलिए आज अब की बार ना मुझे ये टेंशन नहीं है कि मुझे काफी सारी शॉपिंग करनी है। अब की बार Aryan ने मेरा कुछ काम हल्का कर दिया, बस मुझे माटू के ही लेके आने हैं, क्योंकि हमारी शॉपिंग हो चुकी थी, हमने करवे के लिए सारी चीजों के लिए सूट बनवा लिए थे ना। और दिवाली पे तो ये होता है क्योंकि काफी सारे सूट पड़े ही होते हैं, वो ही डाल लेते हैं, तो इस वजह से। तो चलो आज की वीडियो शुरू करते हैं, फिर ज्यादा बातें नहीं करती, काफी लंबी वीडियो हो जाती है। और अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक किया करो, चैनल पे पहली बार आते हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब किया करो। तो दिखाती हूँ अभी आपको शॉपिंग। और अभी आप देखो Aryan के कपड़े मैं आपको दिखा रही हूँ अभी। और सबसे पहले मैं आपको जैकेट दिखा रही हूँ। ये देखो जैकेट कितनी अच्छी है, ये डबल साइडेड है, इसको आप दो तरफ से डाल सकते हो किसी भी उससे, क्योंकि दोनों तरफ से काफ़ी अच्छी है, लेकिन इस साइड की ज़्यादा अच्छी लगी मुझे। और मैं आज खुश भी काफ़ी हूँ क्योंकि मेरा बेटा बड़ा हो चुका है, वो खुद से अपनी शॉपिंग भी करने लगा। और वही हम देख रहे थे ना सब यहाँ पे, और मैंने आवाज़ को म्यूट इस वजह से किया क्योंकि हम सब यहीं पे हैं, तो कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, इस वजह से मैं अभी बता रही हूँ आपको सारी चीज़ें। वैसे अगर मैं अकेली होती हूँ तो मैं साथ के साथ ही आपको मतलब बोल बोल के बता देती कि ये चीज़ ऐसी है, वो चीज़ ऐसी है। और ये देखो एक कमीज़ है, एक कमीज़ वो एक ही लेके आया क्योंकि सर्दी है ना, तो उसके लिए वो स्वेट शर्ट लेके आया ज़्यादा ये। और कुछ पड़ी भी है क्योंकि पिछली बार भी जो मैं लेके आई थी कपड़े वो भी पड़े हैं। और ये देखो कमीज भी काफ़ी अच्छी है, और कपड़ा मैं देखती हूँ ना ऐसे वो सॉफ्ट होते हैं, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं कपड़े। और ये देखो कलर सारे कितने अच्छे अच्छे से लेके आया ना, और अभी इससे पता चल रहा है कि हाँ बच्चा बड़ा हो रहा है, वो छोटा सा बच्चा नहीं रहा। और ये देखो आप बताना ज़रूर आपको Aryan की शॉपिंग कैसी लगी। वैसे इतनी बड़ी शॉपिंग तो उसने की नहीं जो मैं बोल रही हूँ कि Aryan की शॉपिंग, लेकिन फिर भी जो भी लेके आया तो काफ़ी अच्छा लेके आया। और पता अब मैं क्या चेक कर रही हूँ, अब मैं इनके टैग चेक कर रही हूँ कि देखती हूँ मतलब कितने का क्या है, कितने का क्या है। और फिर बाद में मैं Aryan को पता क्या बोल रही हूँ, जितने पैसों के ये चार पाँच कपड़े लेके आए, इससे मैं दो गुने कपड़े यहाँ से दिलवा देती। फिर वही है ना, मम्मी की सोच अलग है, बेटे की सोच अलग है, बच्चे बड़े हो जाते हैं तो उनकी सोच ही वो हो जाती है ना फिर। और ये देखो, मुझे सबसे ज़्यादा ये वाली स्वेट शर्ट पसंद आई, बहुत ज़्यादा पसंद आई। और ये पता आपको ये वीडियो कब की है? ये भी दिवाली के पास की है, क्योंकि फिर जब Aryan ये लेके आया ना अपने कपड़े, इसके बाद Aryan के पापा इतने बीमार हुए, इतने बीमार हुए ना, बहुत ही ज़्यादा, मतलब उससे ही तो पता चला कि। और Aryan ये देखो, ये खुद से करके लेके आया, ठीक है। ये शॉपिंग भी उसके चाचा गए थे, उनके साथ गया। और फिर अभी पता क्या हो रहा है, जब उसके पापा बीमार हुए तो Aryan ने, इतना अच्छा है ना मेरा बेटा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है खुद अब तक भी, अब वो ठीक है मतलब फिर भी होता है ना, इतने बीमार होते हैं तो अपने अंदर इतनी कमजोरी आ जाती है, लेकिन अब ए टू जेड काम वो अभी भी करता है। उनसे खुद मतलब कुछ भी काम नहीं कराता, खुद से ही सारा काम करता है। अपनी पढ़ाई भी है, स्कूल ट्यूशन सब कुछ है, और घर के काम भी है। मैं उसकी थोड़ी बहुत हेल्प करा देती हूँ, लेकिन फिर भी वो मुझसे कुछ नहीं कराता, कहता है नहीं मम्मी आपने नहीं करना, मैं खुद से ही कर लूँगा। और इसीलिए मुझे अपने बेटे पे ना बहुत ही ज़्यादा हुआ है कि हाँ मेरा बेटा कितना समझदार है, इतनी कम उसकी एज है फिर भी वो इतना समझदार है। और बस ये थोड़ी सी शॉपिंग थी, तो आप बताना ज़रूर। और आपको अगर थोड़ी सी भी पसंद आती है मेरी वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करो, और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आते हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब किया करो। और माटू को अभी वीडियो में देखेगा ये, क्योंकि हमने माटू को नहीं दिखाए थे ये कुछ भी कि हाँ माटू मतलब भाई ये लेके आया, नहीं तो माटू को तो ये था कि भाई अपने लिए इतने कपड़े लेके आया और मेरे लिए क्यों नहीं लेके आया। तो बस मिलती हूँ कल आपको एक और अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए ओके बाय।